हलो फ्रेंड वेलकम बैक माई चैनल तो जैसा कि थम्लिल से भी आपको पता चल गया होगा और अभी आपको दिख भी रहा है कि मैंने यहां पर इमली की चटनी बनाई है तो यह इमली की खटी मीठी चटनी बहुत ही तेश्टी बनती है आप भी बनाना जानते होंगे हर घर में बनाई जाती है लेकिन मैं जो तरीका बता रही हूँ यह थोड़ा सा अलग और आशान तरीका है तो अगर आप देख रहे हूं मेरी वीडियो तो पूरी वीडियो देखे वीडियो को स्किप मद कीजिए और इसमें मैंने बहुत ही आशान तरीके से इस चट्नी को बनाना सिखाया है तो फ्रेंड यहां पर मैंने ले ली है इमली और यह थोड़ी सी खटी है मतलब ज्यादा कटी नहीं है अगर कटी ज्यादा होगी तो उसके अकॉर्डिंग हमें चीनी आड करने होगे तो मैंने यहां पर वन बाउल ले लिया है 100 ग्राम और इमली और इसे मैंने दो गंटे पहले ही इतने ही इमली यहां पर पानी में डाल दिया था करने के लिए तो यहां पर अच्छे से फुल चुकी है तो अब मैं यहां पर चमबच की हेल्प से इसे अच्छे से मसल दूंगी जिससे की इसके जो देख रहे हैं ऐसे हो जाने चाहिए चुकी इसमें थोरी से बीज भी है अगर बीज नहीं होती तो आप मिक्सी में चला लेते हैं लेकिन चुकी इसमें बीज है इसलिए हम मिक्सी में इसे नहीं चला सकते हैं तो यहां पर मैं इसे चन्नी से छानने वाली हूँ और इसमें आपको चुकी यह बहुत ही मोटी है बहुत जादा इसमें गुष्दे हैं तो हम यहाँ पे थोरे फ्रेश वाटर डाल करके और इसे इसके जितने भी इसके अंदर जो इंदी पर प्लप है उसे हमें बहार निकाल लेना मझाल में डालने नहां है पानी के साथ में जिससे की हम थोड़ा धोड़ा डालते जाओंगी और चमश की हर्फ से मां इसे दवादवा ऑका छनी से इसके जो भी प Programm उसे मैं बाफर निकाल लोंगी तो चलिए पहले हम इसे कर लेते हैं झाल झाल तो यहां पे सारे पल्प निकल चुके हैं अब हम बनाना सुरू करते हैं तो मैंने यहां पे लिए कड़ाई और मैं उसमें अब डालूंगी थोरे शुक्त और कड़ाई गरम है तो मैं यहां पर डाल रही हूं और यहां पर मैंने वेश्टेवल सॉल लिया है आप भी कोई भी ले सकते में वेश्टेवल सॉल ले रही हूं तो ज्यादा नहीं लेना है यहां पर सिर्फ डाल नहीं यहां तो यहां पर फोरी सी अद्रक में यहां पर तो मैं यहां पर आप यहां पर अद्रक आ बेक अद्रक यहां पर निकाले थे तो मैंने यहां पर डाल दिया है और अब हमेसे पकाना है तो यहां पर मैं पहले मिक्स कर देती हूं जैसे थोड़ी ची वालाने लगेगी तो हमें यहां पर चीनी एड़ करने हैं कि अब है कि अब है कि अब है यहां पर अब वाल आने लगा है तो हम चीनी एड़ करेंगे तो जिस बाउल से मैंने इमली लिया था उसी बॉल से हमें डबल करके चीनी डालनी है तो हमारी इमली बहुत खटी नहीं ती फ्रेंट तो इसलिए हम जादा चीनी नहीं डालेंगे लेकिन अगर आपकी इमली खटी हो जादा तो आप बीच-बीच में टेस्ट करके देख लीजिएगा कि खटी है त गुर और चीनी से भी इमली चटनी बहुत टेस्टी बनती है और काफी बैलेंस में इसने जो तेश्ट हो रहते हैं लेकिन मैं यहाँ पे चीनी यह बना रही हूँ मैं गुर वाली नहीं बना रही हूं और इसे आप आराम से तीन-चार महीने आप फ्रीज में रक के कंटेनर तो मैं जिस तरीके सब बता रहे हूं इस तरीके साब बनाएंगे तो 6 महीन तक भी एक वियुजी फ्रीज में खराब नहीं होने हैं लेकिन चठनी को खृीज में रखते हूं तो यहां पहे अब शेट हैं अच्छे से पकाना है तो में यहां पे फिलम को भी मैंने हाई रखा हुआ है और हाई फ्लेम पे मैं भी पकाने वाली हूँ इसे अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी कलर कितनी अच्छी आ रही है लेकिन अभी हमें इसे बहुत पकाना है क्योंकि बहुत पतली है यह तो अभी हम जब बहुत अच्छी से पकाने वाली हों यहां पे मैंने थोरी सीलाल मिर्श एड कर दी है जब आपेम आया से मैंने काहाँ यहां अभी पोलिये हैं ऑप यहां कि चीनिये के साथ में नमक का बालेलेंस झब होता है तो कोई ही मीठी चीज-बहुत a यह बं तो यहां पिने जो डाला है आपने देखा है कि आधे चमच मैंने कस्मेरी लाल मिर्च में मैं यहांँ और यहांगा पर ढ़। यहांने यहां हमने यहां पे हिंग add किया है कि संअ करने के 2 कारण है तो हिंग से चटनी होती है और लुवठी को सेपुझ से चटनी कि पंड़ी बने दी और दूसरी है यह खराब जल्दी नहीं होती है आपको अगर इसे इसे जोने होती है तो हम यहां पर हम एक डूम हो आपकी 일반 कर दीजिए लोयया को यह चै काम बीट के तो आप करके आ सकते हैं है तो to इस तरह से हैव मैं इस चठनी को पकाते रहना है जब तक इसके कलर अच्छे से और यह गाढ़े नहों उसमें color ना जातु देख सकते हैं है आपके color कि इसके color भी कितनी अच्छी आ रही है तो आप यहाँ मिट्स में हमेज़ा clear which your जिसे इसके color बहुत ही अच्छी आएंगे क्यां और चीनी पर इसके color नातिन चीने डालके या फिर गूर और चीनी दोनों को एक्वाल एक्वाल में डालती हुमें तो यहां पर हमारी चटनी जो हो गई है वो रेडी अब हम गैस को कर देते हैं और आफ करने के बाद यह दस मिनट के बाद यह थंडी जब होगी तो और गाड़ी हो जाएगी तो आप देख सकते हैं कि थोरी जो और गाड़ी हो गई है तो इस तरह से हमारी चटनी है यह रेडी हो चुकी है दही बले चाट और ऐसे भी पूरी प्राठे के साथ खाने के लिए तो हमारी जो चटनी है वो रेडी है तो फ्रेंड अगर मेरी यह वीडियो आपको पशंद आई हो तो वीडियो को लाइक से और कॉमेंट कीजिए और मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वेल गाइकन को क्लिक कर दीजिए तो देखिए इस चटनी की जो थिकने से वो भी अच्छी आ गई है ठंडे होने के बाद काफी थिक हो गई है मतलब हमें इसे जादा थिक नह होंगी तो यह रही हमारी चटनी की रेश्पी इसे आप चाट तही बल्ले या फिर किसी भी चीज के साथ सेंड्विच वेगरा के साथ आप इसे खा सकते हैं और मेरे तरीके से अगर आप अपी चटनी को बनाएंगे तो अगर आपकी चटनी अच्छी बनी तो कॉमेंट करक आपकी चटनी तो चलिए फिर रहे वीडियो में मिलते हैं